नमस्कार आपका क्राइम फ्री भारत के इस मीटिंग पोर्टर पर आप लोगं का स्वागत है और आज हमारे साथ हैं मिश्टर बेकास धनकर कल इन से हमारी बहुत ही उपयोगी चर्चा हुई थी मैं एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा मिश्टर बेकास धनकर जी से की वो अपना परचे दे और जिसे की जो लोग इस वीडियो को देखें उनको आपके बारे में जनकारी हो और फिर मैं चाहूंगा को उस परचे के बाद आपने कल क्राइम फिरी भारत के बारे में और उसके बहुत सरे मॉडूल के बारे में कुछ-कुछ बताया था उसको लेके आपके दिमाग में एक प्रिस्ट क्या आ रहे हैं वो प्रिस्ट आप पूछिए और मैं कोसिस करूंगा कि मैं उनका ऐसा आंसर दूं जिससे क कि आपके मन की जो प्रिक्षा है वो भी सांत हो और जो दूसर देर सारे लोग जो हैस वीडियो को जो देखेंगे उनकी भी प्रिक्षा सांत हो जी नमस्कार मैं विकास धनकर मैं बैसिकली एक टेक्नोप्रेट हूँ जो टेक्नोलोजिकल वे सोलुशन्स हम देते हैं और मिस्ट कुपता से हम जोड़े हुए हैं पिछले बारह या चोदा साल से और बहुत सारे प्रोजेक्ट हमने साथ मिलके किये हैं और जो जिस तरह का विवहार रहा है मिस्टर गुपता का वो अपने आप में मतलब एक विशेष जिसको कहते हैं ना कुछ लोग होते हैं सोसाइटी में कुछ आगे नया करने वाले कुछ आगे पढ़ने वाले उस तरह का हमेशा से रहा है अभी भी इस फेस में आने के बाद रिटार्मेंट के पाद उन्होंने जो प्लान किया ये भी देश के लिए समाज के लिए है इसमें भी अपना कुछ ना सोच के इस एज में अराम करने की स्थिति होती है और वो ना सोच के उन्होंने काम करने का सोचा और वो सोचने के लिए भी एक इस तरह का सुलिशन लेके आए क्योंकि पहले प्लान किया है और जो चीज हमें समझ भी आई है वो अपने आप में जिस दिन ग्राउंड पे रियलिटी में आएगी उस दिन उसका जो इंपेक्ट होगा वो पूरा समाज एक तरह से बदल जाएगा सारी चीजे मतलब कहीं पे भी नकारात्मक चीजे नहीं होंगी होंगी तो उनको ठीक कर लिया जाएगा और जो लोग अच्छा जीवन जीना चाहते हैं उनके लिए भी एक आप्शन होगा जो आज के डेट में अविलेबल नहीं है जो लोग गलत तरीके से जीना चाहते हैं उनके लिए बहुत सारे रास्ते खुले हैं लेकिन एक आदमी कह रहा है कि मैं पूरी तरह से इमानदार हूं इमानदार करके महनत करके खाना चाहता हूं तो उसको जिंदा रहना भी मुश्किल हो रहा है तो वो चीज वहाँ पे नहीं है और इस पूरे सिस्टम के अंदर ये एक तरह से ट्रांस्फॉर्म हो जाएगा सिस्टम पूरा का पूरा आप एक रिलेक्स मतलब वातावरन भी शुद्ध होगा खान पान भी शुद्ध होगा और सबसे बड़ी चीज है कि जब खान पान और वातावरन शुद्ध होता है तो बहुत सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज है और दिमाग में आने से पहले ही चली जाती है आगमी कि मतलब ऐसा करता हूँ जो दूसरों लोगों को कहीं न कहीं अफेक्ट करता है तो ये बहुत ही अच्छा है एक बहुत ही अच्छा इनिशेटिव है और मैं ये भी चाहूँगा कि जिस से जो बन पड़े वो उसको इसके सहयोग में करना चाहिए मैंने भी एक जिम्मेदार नागरिक होने के तहट मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मेरे हिस्से का सहयोग जो मेरे से बनता है वो मैं करूँगा और यहाँ पे जो हमारा कल डिसकेशन हुआ था उसको हम कट शॉर्ट करते हैं उसमें सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी लेकिन एक जो मेजर था कि फैनेंस जो फंड क्योंकि किसी भी चीज़ को इनिशेट करने के लिए बहुत ही मतलब हमें एक अच्छा खासा फंड की जरुवत होती है और यहाँ पे सभी लोग कोई फैनेंचली साउंड ऐसा तो है नहीं कि हमने पचास सो करोड इसमें लगा दिया और उसके बाद बिजनेस हम कर रहे हैं ये हम सोसाइटी के लिए कर तयुजिस कोई ऐक मॉडल सस्टेनेबल ना हो तो हमें इसको सस्टेनेबल भी बनाना है और सस्टेनेबल बनाने के साथ-साथ यह प्लैन करना है कि जिस दिन हम इसको शुरू कर रहे हैं तो हमारे पास एक ऐसा सिस्टम है कि एक तरफ से हमने फंड डाला और उसके रिपलाई में इंकम भी जनरेट होनी शुरू हो गई तब ही लोग इसके साथ जुड़ भी पाएंगे तो वही मेरा मिस्टर कुशन था करेंगे और एक हम एक्स्प्लेइन करें जिससे की जो भी सुने या देखे उसको ये समाझ आए कि सिर्फ फंड डालना एक मुद्दा है कि हमने फंड अरेंज कर लिया और वो डलके खर्च भी हो गया लेकिन उसकी रिकावरी कहां से होगी वो किसी ना किसी का तो फंड होगा और अगर वो तो उसके उपर इंटरेस्ट भी उसी दिन से शुरू हो जाता है तो हमें फंड डालना और फंड की रिकावरी इन दोनों के बीच में कितना समन में रहेगा कितना टाइम फ्रेम रहेगा तो ये दोनों चीजे हम आज मैं चाहूंगा कि मिस्टर गुता जो भी उन्होंने प् रियल कुछन पूचा है क्योंकि किसी भी सिस्टम को उतारने के लिए उसके लिए आर्थिक वैवस्ता बहुत जरूदी है हलाकि मेरा आउटसेट पे ये कहना है कि ये पूरा मोडल जो है कोस्ट और करंसी को तोटली नियूटलाइज कर दे रहा है क्योंकि वो जो है कोस्ट को अपरूपीएट करने की छमता पैदा कर रहा है तो कॉस्ट कहाँ एपियर होगी, कब रिकवर होगी, इसको हमने कॉस्ट कहाँ पैदा हो रही है, उससे डिस्कनेट कर दिया है। तो जो चीजें आप उससे खरीदना चाहते हैं, उसमें रियल वैलू पे, रियल टाइम बैक एंड इंजन जो है रूपी में पैमेंट कर देगा। अब आप जिस पैसे को अपने अकाउंट में डालना चाहते हैं, चूकि हम नहीं चाहते हैं, क्योंकि रूपए का जो सरूप ह वो सीमित हैं, रूपए के कारण ही स्केर सिटी पूरे सिस्टम में आ रही है, तो हम चाहेंगे कि रूपी के रूप में चीजें ना रहें, चीजें हमारे बैलेट पॉइंट के रूप में रहें, तो उस जब एधी आप बिना अवसक्ता कि आपको कोई पैमेंट करना है, त आपको नीड नोट तो बदर अवाउट इट, you are spending in your point and the payment is being that done at the back end in the rupee term, right? आपके लिए practical experience में, wallet point और rupee में कोई फरक नहीं है, लेकिन बड़ा फरक भी है, एक फरक यह है कि जो चीज़ आप wallet point से खरीदेंगे, वो wallet point जो है, आपको CFB के UK system में, जो कि CFB का UK system आने वाले एक या दो साल में आपके पूरे environment को गहर लेगा, मतलब CFB के UK system के बाहर कोई चीज़, कोई activity संभव ही नहीं होगी, बतलब इसका मतलब है, CFB would expand itself in all activities, creating a CFB ecosystem, right? तो आप within CFB ecosystem जो भी पंचेज करेंगे, system will offer a 10% discount, तो आपको देखा जाए तो 10% extra value मिल रही है without any effect at your end, right? अब सवाल यह उठता है कि कहीं न कहीं पर जो है, पैसे की तो जुरूरत होगी, ठीक है ना? जब भी जो है, यह wallet point रुपए का safe लेंगे, जहां पर real payment होगा, that much money has to be available with the CFB wallet point, right? CFB wallet में, चुकि आप यहां से अपने wallet point का यूज कर रहे हैं, लेकिन backend engine तो रुपी में payment कर रहा है ना? तो backend engine के account में उतना रुपए होना चाहिए, right? तो रुपए की अवस्कता होगी, लेकिन CFB के पूरे कुश सिस्टम में हमारी एक पुरा concept हम joint venture के तहत ला रहे हैं, number one, number two, तो हर कोई हमारा joint venturist होगा, farmers हमारे joint venturist होगे, जो पौधों की नरसरी लगा रहा है, वो भी हमारा joint venturist होगा, जो गाय की breeding कर रहा है, वो भी हमारा joint venturist होगा, जिसे ग्वासाला बनाना है, वो भी हमारा joint venturist होगा, जिसे खेत में जो है, water harvesting के लिए नाली खोदना है, और aquaculture के लिए नाली खोदना ह जो भी हमारा जो है ना partner होगा right और वो तो कौश्ट पार्ट में चली जाएगी जो प्रॉफिट अकाउंट है जिसको हम बने एमस्प पॉपरली अभी तक बोलते आये हैं उस प्रॉफिट अकाउंट में जो है सी एफ बी की जो पार्टनर सिफ है वो एटी टॉंटी की रहेगी जो भी बने एमस्प जिसे इसे फार्मर्स के लिए अपने बने मस्प बात कही है दूसरों के लोग वो प्रॉफिट अकाउंट कर लाएगा क्योंकि minimum support प्राइस तो फार्मर के लिए बाकी लोगों के लिए तो मिनिम सपोर्ट प्राइस होगी नहीं तो फार्मर के लिए उसको 20 और 80 की फार्टनर्सिप रहेगी और CFB आपको सब काम करेगा आपका आपको यदि अपनी इंडिस्ट्री को चलाने के लिए raw material चाहिए तो वो raw material आपके दरवाजे पे पहुंचाने का काम CFB का रहेगा CFB आपसे जो tie up करेगा joint venture बनाएगा वो इसलिए बनाएगा कि जिससे आपके output को हम बेच पाएं तो वो output जो है कहां जाना है ये CFB का back end engine पहले से decide करेगा इसका मतलब है कि आप 24 घंटे चाहें तो अपनी इंडिस्ट्री चला सकते हैं ना आपको raw material की चिंता करना है ना आपको यह सोचना है कि हमें marketing कैसे करना कैसे खापेगा और आप profit कमा सकते हैं और profit का 80% आपको चला जाएगा 20% CFB को चला जाएगा यह मैं इसलिए बता रहा हूं कि इसलिए बता रहा हूं कि इसलिए बन पार्ट आप आप आपकी जो प्रॉफिट का 20% आपके पास आपके पास आजाएगी तो देन यू एंटिसेपेट के वो कितने हुज मनी होगी वो इतनी बड़ी मनी होगी कि क्राइम फ्री भारत बैनर के नीचे जो आरेंडी का जो हम इन्नोवेशन हब बनाएंगे डैट विल बीगेस्ट इन द वर्ल्ड उसके आगे जो ना यूएसे लगेगा ना यूरोप लगेगा ना चाइना लगेगा यह हम आज प्रॉमिस करते हैं कि CFB बैनर में जो रिसेर्च एन इन्नोवेशन होगी डैट विल बी मेकिंग दा हाइस एक्सपेंडिचर इन द वर्ल्ड और इसके लिए रिसोर्स की कोई प्रॉलम नहीं आएगी तो जब इसके लिए रिसोर्स की प्रॉलम नहीं आना है तो बाकी चीजों के लिए तो अब तो एक हमने आपको बता दिया पैसा कहां से आएगा तो 20 परसंट जो पार्टनरशिप का पैसा आएगा प्रॉफिट का एड विल कम अत्रोज दा इको सिस्टम चाहे वो फार्मर से हो चाहे वो जो है ना नरसरी वाले का हो चाहे वो जो है गौसाला बनाने वाले का हो वो गाय की बिडिडिंग करने वाले का हो, चाहे वो खाद को बेशने वाले का हो, तो हर किसी के जो है न प्रॉफिट एकाउंट में, इट विल बे ज्वाइंट वेंचर और आपको अपने काम को करने के लिए जो भी चीछ चाहिए, और आपसे कह रहे हैं कि आपका आउटपुट को चिंता नहीं पालना है आपकी बार्केटिंग इस नौट यूर रिस्पॉंसिबिलिटी मार्केटिंग इस दा अवर रिस्पॉंसिबिलिटी इसका मतलब है कि आप अपनी फैक्टरी को फिर पांच गंटे आठ गंटे नहीं चलाएंगे फिर आप 24 गंटे चला सकते हैं क्योंकि उसके चलाने के लिए जो रामेट्रियल चाहिए वो सी अभी प्रोवाइट करा रहा है उसके लिए जो स्किल सेट्स आई है उसको डबलब करके आपके दरवाज़े में देगा यह दि आपके लोग कम पढ़ रहे हैं तो एडिशनल स्किल सेट कर लोगां को ट्रेंड करके और वो ट्रेंग बड़ी फोकस्ट ट्रेंग रहेगी वो आज का जो है ना वो नहीं होग इसके बाद उसको जो ना सामने वाले को उसको कोई ट्रेंडिंग देनी की जरूरत नहीं होगी कि आप जो चीज़ें यूज कर रहे हैं मसिनरी उस मसिनरी को मोडिफाइ करने की जिम्मेवारी भी सियर्भी आपने उपर लेता है क्योंकि सियर्भी एक रिस्टेंड डवलप्मेंट हब क्रिएट कर रहा है तो इसका मतलब यह है कि आज जो आप कमा पा रहे हैं उससे चार आउट कोस्त जो आदमी आपका भाग गया फिर आपने आदमी खोजिए उसको रिक्रूट करिए उसको ट्रेंडिंग दीजिए और फिर वो एफिसेंट है के नहीं है यह सब जो है ना कवायत सियर्भी करेगा सियर्भी का स्किल इसकी डबलप्मेंट मॉडल आपको करेगा तो आपकी मॉड़ी को भी मॉड़ीफाय करेगा अभी सुरू में आप जो जैसे कर रहे हैं वैसे ही करते जाएंगे लेकिन हमारा जो रिसेर्च और डवलप्मेंट हब हर सेक्टर की मसीर्यरी और एकूपमेंट को इंप्रूबमेंट करेगा एड इट विल बेस्ट गूंद और देवाइसे स्लगेंगे उसमें ़िपीज लगेगा एंड विल बिकम आल्मोस्ट उटोमेट बट उसमें एक के रैशे जाएगी इट विल और रेप्लेस यूमन क्यों क्योंकि हूमन को इंटीगेड करके धनी बनाना है हमें बेर्ट को डिस्ट्रिबूट करना है लेहाजा इट विल नॉट बी सब्स्टूटिंग हुमें बट इट विल बी रिदूसिंग हुमें ट्रेचरी तो आप जो आज कमा पा रहे हैं और जो पूरे एको सिस्टम में जो भी जितना कमा पा रहा है वो 20% CFB का है राइट विल बी ए वेरी वेरी हुज मनी अब दूसरा जो पैसे का सोर्स है कि जो आपके जुएंट वेंच्रिस्ट है उन सब को कहा जाएगा कि आपकी जितनी भी मैक्जिमम लिमिट है the current limit of the bank वो आप करिए जो आपकी 100 क्रोड जो है तो hundred की देड़्मेट करें तो ऐसी आपकी जो पाट्नर्स है उन सब पाट्नर्स की जो अ करिंट लिमिंट होगी डैट विकम दा लिमिट अपल को तो खुर्चनी करना है तो आपको कर्चनी करना तो आपकी limit कौन यूज़ करेगा CFB यूज़ करेगी CFB आपको raw material दे रही है CFB आपको skilled manpower दे रही CFB आपकी machineों को improve कर रही है CFB आपकी energy need पूरी कर रही हो CFB आपके output को बेच रही है और जिस समय आपके gate के बाहर आपका product निकल रहा है उसी समय आपको payment मिल जा रहा है और payment के पहले quality check भी रहेगा और payment के पहले जो है ना एक modesty or humility test भी रहेगा क्योंकि हम हमें यह लग रहा है कि हमारा पुरा समाज value system devoid हो गया है तो वो humility को आदि हम value point भी कहें तो value क्या-क्या value के points होना चाहिए वो भी capture करेगा तो चुकि वो that directly will be affecting the payment तो हमारा behavior modification हो जाएगा तो हम अकिला chemical free और free के साथ हमारा behavior modification होगा हम एक नए और अच्छे भारत को पैदा कर पाएंगे जहां का culture जहां की सोच जहां के value system it will be very powerful very it will be negative free you have used very right word कि हम उसकी negativity को ले जाएंगे क्योंकि चाहे वो अपने point ना कटें इसके लिए चाहें वो अच्छा behavior कर रहा होगा लेकिन जसा आपको मालूम है कि 21 दिन तक किसी behavior को किया जाए तो वो आपका आदत का हिस्सा बनने लग जाता है और एदि उसे 90 दन तक कर दिया जाए तो वो आपके conduct का हिस्सा बन जाएगा it will become part of you तो जब यह लगातार आप विवार करते रहें तो वो विवार आपके आचरण का हिस्सा बन जाएगा it that will become the part of your value system that will become the part of your ecosystem right this 20 percent will be a huge money अपने कह दिया है आप second हो गया आपकी सबकी limit मिलाके what will be the total sum of that limit क्या आप इसको account for कर सप्ते हैं इसको में अभी तो संभावी नहीं मतला नहीं that will be such a big amount कि जो आपका जो है मुक्य संभानी के पास नहीं होगा इसाइं कि उतना पैसा तो मुक्य संभानी के पास नहीं होगा कि अब जो है जहां से भी आप इसा उठाएंगे करेंट लिमिट में उसको इंट्रेस्ट देना होगा तो सिय भी जो है इंट्रेस्ट पेमेंट लियाविल्टी इस उप दा सिय भी एंफर्दन तो एड इंसेंट्यू सिय भी क्या कर रहा है अभी हमने डिसाइड नहीं किया है कि वो कितने परसेंट एक्स्ट देगा इट विल गिव डट तो परसेंट और मोर तू दा अब अब दा इंट्रेस्ट तो पे तू दा बैंक और जो टू-परसेंट प्लस वाला है यह अपके प्रॉफिक अचांट में जाएगा एक कोस्ट शेंटलिंग कॉंट में जाएगा जिए जिए राइट इस्मावंट विल नोट बी अट दीशनल अर्ट जो कास्ट इंकर हो रही है और बिकॉश्ट इन उसको settle करने के लिए यूज होगा but you will be getting that additional earning तो एदी आपने पतास करोड या सौर करोड आपने उठाया है और उसपे आपकी कितनी huge liability होगी और एदी उसपे CFB आपको 2% ज़्यादा देता है तो that will become a huge earning in itself इसका मतलब है आपके limit के आपके जो पैसा उठाये जाएगा that will become a huge earning for you do you agree तो यह दो छीजें तो आपको आ रही है industries एंवाकि जुएन्ट वेंचर से फिर जो है farmers को कि इसका back-up है तो farmers जो है को अभी जो है एक केरिट किसान केरिट कार्ट मिला हुआ है राइट तो किसान के रेट काइट की मेग्यूम लिविट विल फिजिकली टेकर राइट और उसको पेइमेंट करने की जिम्मेवारी सीफबी की है और उसके दो परसेंट एक्स्ट्रा देगा जो की MSP प्लस अकाउंट में जाएगा तो अधि हम उसको कॉमर्सियल लेंगोज में कहें तो पहला एकाउंट है प्योर प्रॉफिट एकाउंट एट किसानों के लिए इस एकाउंट में जो है जो भी कॉस्ट आ रही है चाहे वो सीड की आ रही हो सैपलिंग की आ रही हो चाहे वो वरकर्स की कि आ रही हो लेवर कि आ रही होगी that will not be settled in one MSP account especially for farmers that will be pure profit मतला आपने जितना पैदा कर लिया तो ना आपको खाद के पैसे की चिंता करना है ना वीच के पैसे की चिंता करना है ना आप उसको workers की चिंता करना है कोई cost जो है उस पर load नहीं होगी तो that will be a very big amount right अब जो है सभी की जो limit होगी किसान credit card की that maximum limit will be taken for everyone and that will become a seed money right अब जो भी raw material है उस raw material को raw material के form कम से कम बेता जाएगा उसको process form में सबसे ज़्यादा बेता जाएगा तो process करने के लिए लेक्स आप जो है एग्रो इंडस्ट्रीज खुलेंगी जिसको हम government की वहसा में कहें तो उन्हों ने इसके लिए टर्विज की है फार्मर प्रोडूसर और्गनाजेशन तो उस फार्मर प्रोडूसर और्गनाजेशन को जमीन पर उतानने के लिए लिए की टीम है वकीलों की टीम है रैट उसकी जो पॉर्डल फॉर्मेंटी कंप्लीट करने के बाद उसको जो है नवाड से बहुत ही कंसेशनल रेट का जो है प्रावधान है तो बीज यूज हम विविल यूज आल बैंक के जो हैना लॉन वेरेवर इस रिक्वाइड का लॉन फानेंशियल इस्टिशन का लॉन तो अब अब हमारे पास चार्ज बड़े सॉर्स हो गए हैं पहला की अपनी प्रॉफिट that will be the 20% प्रॉफिट of the whole ecosystem that will be going to be a very big money right number one number two जो है all joint venturists they have to get a maximum जो है credit limit सो करोड पांसो करोड जितनी भी उनकी उकात है और उसका जो पैसा है उसमें 2% extra प्रॉफिट भी उनको मिलेगी तो आम के आम और घुटियों के दाम यहां उनको ना अपने लेवर की problem करना है इसके development करके लेवर देने की जिम्मारी हमारी राइट रॉफ माटेरियल जहां से भी आना है क्योंकि हमारा एक transportation module है तो वह आपके door step पे जो है ना आपका माटेरियल पहुंचा देगा तो इन आपकी मसिनरी को मॉडिफाइ करके ए प्लस क्वालिटी की मसिनरी रखे जाए जिससे कि आपका प्रोड़क्शन बहुत अच्छा हो वह भी हम कर देंगे और फिर जो आपका आउट पूट है उसे भी आपको बेसमें नहीं जाना है तो marketing का जो नो ऑवरहट खतम हो गया है और marketing के साथ साथ एक value सिस्टम में भी हमें एडवांटेज मिलेगा और वो एडवांटेज यह होगा कि अभी जो बिजूकों को जिनको हम सेलेवरिटी कहते हैं जो जूटे अड़र्टाइजमेंट के लिए हम करोड़ों पैसे देते वो सब बच जाएंगे कि हम इन्हें जूटे बिजूकों की जरूरत ही नहीं मतलब हम 24 गंटे चलाएंगे या एक ही जगह पांच यूनिट डालेंगे यह इस विल बीड़ फोकस आप दा इंडेश्टिलिस्ट डट बीड़ फोकस आप दा एफ्पी योड़ सो इनके लिए जो है जो किसान लिमिट का पैसा आगया देन आपका नवाड का पैसा आगया है देन फाइनेंशल इस्ट्विसन का पैसा आगया है देन आपके पास अपना 20 परसंट जो प्रॉफिट है जॉइंट वेंचर का वो आ गया और फिर collective limit that will go in billions I am very sure जब हम आपके पैसे को अपने ecosystem से बार ही नहीं निकलने दे रहे हैं तो हमारा currency requirement तो minimize होता जाएगा हमारा जो इतना बड़ी currency पैदा होगी वो तो हम research and development and innovation में डालेंगे इसलिए हम कह रहे हैं कि India will be the biggest and innovation hub of the world उसके सामने ना Europe लगेगा ना उसके सामने अमेरिका लगेगा आपकी जिग्यासा मैंने आपके satisfaction के level तक solve की है कि नहीं की है अरदवाई आप उसे supplementary question पूछी है नहीं इसमें solve हो भी है लेकिन जो हमारा पार्ट है इसका हमें एक इसको prototype बोलते हैं कि prototype पहले एक infrastructure शुरू करने से पहले बना के खड़ा करना होगा आपका आपको मैं बताना चाहूंगा के हमारा just a minute हम आपको बताना चाहेंगे के app or portal they are in manufacturing if everything goes well on 30th of this month we will be launching it right हमारा जो CFB valid is also in manufacturing it will be taking three months to launch it at least कम से कम 2,000 किसांस का एक FPO भी तयार ज़ूरी है क्योंकि इनकम कर नहीं होगा तो जहां जहां आपके पास सीड हो जाएंगे इनको सीड कौन है यह यह आपके cfb development officers और वो लगपती और करोपती होंगे क्यों क्योंगे उनको हर ज्वाइंट वेंचर के लिए दो हजार पांस जार दस जार रुपए मिलना है पहले ही पहले ही पहले ही और फिर एन्वल रिनोवल फीस भी मिलेगी 10 परसेंट 15 परसेंट वाटेवर 20 परसेंट वाटेवर भी डिसाइड तो उनकी जो भी चीज है उसको सजाएंगे एने लीगल ज्वाइंट वेंचर डॉकुमेंट वुट भी साइंग तो जो बाते हम कह रहे हैं दे विल बी आल पार्ट ऑफ डेट ज्वाइंट वेंचर डॉकुमेंट लीगली इनफोर्शेबल इन कोर्ट ऑफ लॉक जमानी जमाखच नह दो आपने जो बेसिक इनफॉरमेशन दी वह डॉकुमेंट आपका तयार हो गया और आपने बटन डबाया और अपना डिश्टल सिग्नेचर किया तो जॉइंट वेंचर कर डॉकुमेंट बन गया तो मैदसिन गुपतर के वी जॉइंट मीस नेचर हो गये और आपके वी वैसे रखेंगी जो जहां पर शुरू करेगी मेरा उज्जेशन यह है कि यह जो भी शुरू किया जाया इसको एक चोटे एरिये में किया जाए दो हम इसा बिलकूल नहीं कहा जाएगा क्यों क्यों क्योंकि इसकी स्टरंग्ट मिच्फिल इनsipsy app तो आपने चोटे अरिये में काम किया मालूम पड़ा वहां नालाइक साभ इनकाउंटर हो गए और मालूम पड़ा कि आप योर सिस्टम इस नौट सर्वाइविंग विकॉज वह नालाइक एक खटे हैं तो एक जगह नालाइक एक खटे हैं दूसरे जगह अच्छे लोग मिल तो देन वी कें से कि नहीं मॉडल में कोई कमी नहीं है यहां नालाइक लोग है देन वी कन फाइंड कि हमारा कॉलसी रिफाइनमेंट क्या होगा अधर्वाइज क्या होगा कि हमें हम सामिल्टेनिसली हजारों चीजों को देखिए आप एक घंटे में एक कपड़े को सुखा नशी हैं इसकी डबलबनेंट के समय्साँ नहीं है तो आप पायलोट प्रोजेक्ट जहाँ यहां पर भी आपको सीडमिल के की दा आपको तीम जाती यह वहां पर चालू अच्छाइन, जब तक हमारा जो है नाश की साको मितार होगा हम परेजयंट का यूज करेंगे तो जैसे जूंकरिये जो हमारे लोगा जो ज्यूं करिये जो आज पैदा कर रहे यह जो ब्रीडिंग सेंटर हैं उनकी गाये आज जो है ना जो है ना जो है जो है तहर सप्लाइ होना चालो हो जाएंगी जो एन जब वो डिलीवर हो रही है इस क्रियेटिंग प्रॉफिट जस्ट आउ आज आप कारवाई चालो करेंगे कल उसमें प्रॉफिट जर्रेट होगी आपको जो गैसिसन प्रियेट विल नॉट विकम विकॉज यू आर मेकिंग जॉएंट वेंचर विद रुनिंग कंपनी आज आप किसान के साथ वो करते हैं किसान आज कुछ ना कुछ तो पैदा कर रहा है ना जे जे आपका यी प्लेट फॉर्म उसी को तो जो है ना कंजूमर और प्रोडूसर को जोड़ रहा है जे और जो मिडिल मैन हैं डेविल आलसो बिकम दा पार्ट अफ दा इको सिस्टम क क्योंकि हमें ये धन और बैभाव बाटना है वेल्थ बाटना है हमें उनको जो है ना स्वस्त बनाना है उनके लाइफ की लॉंगेटिविटी बढ़ाना है इस दा पार्ट अवर इस्कीम ऑफ तिंग इस दा पार्ट अवर अब्जेक्टिव कोई प्रॉफित रंणिंग जो और आज का नेता और आज की सरकार अपना संभावधानिक डूटी इसलिए पूरी नहीं कर रही है क्योंकि हमने उसके इन्फोर्स्मेंट की मेकनिजम पैदा नहीं की है कि यह मौटी खाल के नेता जो है एक गलत काम कर ही नहीं पाएंगे संभावधान में उनका इन्फोर्स्मेंट नहीं हो रहा है कि मैं आप कहानी बताता हूं एक प्रोजेक्ट था हमारे बीपी आरेंडी में और उसमें था कि कोडिनिशन मेकनिजम पैदा की जाए क्योंकि जो जो पैरामिलिटी फोर्सेस हैं जो गायें बगएरा और जो बहुत सारे एनिमल एक्सपोर्ट मतला एक्सपोर्ट का इलीगली जो है ना स्मगल होते हैं बंगलादेश बगएरा में उनको सेंटर पैलामिटी फोर्स के लोग पकड़के पुलिस को देते हैं और उस वेक्तिने जो हमारा जो नॉडल ओफिसर था जो कि उस नेशनल पुलिस मिसन का उसमें ब जिसमें अपराधी और एनीमल को पकड़के कोई दूसरी फोर्स जो की गवर्मेंट अफ इंडिया की फोर्स है वो हैंड़ोबर कर रही है इसके बाद भी सग्यान लेने के लिए हमारी सोच एक कोडिनेशन मेकनिजम की है एकाउंटेमिल्टी मेकनिजम की क्यो नहीं है कि ब सेडूल सेवन की लिस्टू में ये पुलिसिंग करना इजे संबैदाने के रिस्पॉंसिबिलिटी तो एदी आपके 97 परसेंट 93 परसेंट के सिसमें एदी एफाई आर दर्ज नहीं हो रही है जिसके हमारे पास इतने पुक्ता साक्श अबलेबल है क्योंकि उसे सरकार की किया जाना चाहिए एसा पराओधान अल्री सम्वेड़ान में है हम जो है सम्विदान को स्लीक्टिव़ी यूज्ज कर रहे हैं इसक लिए हमारा सम्विदान जो ऑना वह женा काम नहीं कर पा रहा है यह तो एह स्से बहतर सम्विदान हो ही नहीं सकता है इसी सम्विदान के त हम तो किसी तरीकेसे सप्टा पे कावज होना चाहते हैं, चाहिए इसके पर्चेज करले हैं, उसक को गिरा दे। आप ये बताईए, आपकी पाल्सी नीती कहा है। यदि ये तौणा उसके पार्टी को चौड़के तुवारी पार्टी में आ रहा है, तो उसका च्रत्र बदल जाएगा क्या कि इसका लिए इसका मतलब है कि आपके राश्ठ सित की पॉलसी की आपकी सोच का हिस्सा नहीं है। इन प्रिकेरण साथता में हासल होना झाया है। आगे चलके ऐसा करना संभाव नहीं होगा. जी और ये CFB का मॉडल करके दिखाएगा और इनी नियम और कानून का जो है ना पालन कराएगा हम चेवनवती दे रहे हैं कि थानेदार की हिम्मत नहीं है कि वो फाई आदर करें तो वो सस्पेंड होगा और सस्पेंड कब तक नहीं किया जाएगा ये सस्पेंड करने वाले अ यह दिखनी होगी और हम फिर लेवल पर थोड़ी सोड़ेंगे हम तो इन्वेस्टिगेशन के सपोर्ट भी इविडेंस भी देंगे उनको पब्लिक इंडियन कानून में बहुत अच्छा कानून बनाया है उसे मालूम था कि पुलिस नालाइक होगी तो पुलिस जो भी कारवाई करती है यह जो है तो हम तो उनके काम को इश्ठतन कर देंगे हमारा चुकी पुलिस का दिमाग है तो कहां पर साक्स होंगे हम इनको वह भी बता देंगे जो साक्स अभी कैप्चर नहीं हो रहे हैं जब हम मसीन एकुपमेंट टूल हर पैदा कर रहे हैं जब हम वर्ल का हाईस्ट आरेंडी हब पैदा कर रहे हैं तो वह मसीन अपने डवलप मेंटल एक्टिवीटी के लिए टेक्सेशन की जरूरत नहीं होगी तो हम टेक्सेशन को जो ना 30% 20% 10% 5% 2% या 1% और वो 2% और 1% से इसलिए रखेंगे सो एस देर सुड़ बी अकांटिंग अभी तो जो नहीं सोची नहीं ना यह बताइए ना अभी जो है ना बरतमान सरकार एक बॉंड लेके आई उसमें कौन वो बॉंड में आपको पॉलिटिकल पार्टी में पैसा देरा उसका डॉनर का नाम नहीं है यह क्या सुद्ध बदमासी नहीं है आप यह देख रहे हैं आई थिक बन पॉइंट सेवन एट लाइक करोड जो है ना नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स के जो ना माप कर दिये गए हैं और इनी लोगों ने पैसा जो है ना इन पॉलिटिकल पार्टी को दिया है इसका मतलब है वो नॉन परफॉर्मिंग असेट नहीं है यह कोई बड़ी बदमासी है अब आप यह देखिए ना कि आपका जो है जहां 0% किर्मिनल्स होते थे पॉलिटिक्स में अब वो 42% किर्मिनल्स हो गए हैं हर पॉलिटिकल पार्टी किर्मिनल्स को जो है ना चुकि उनकी जितने की संभावना ज़्यादा है तो उनी कि से परहिद नहीं है किसी भी पार्टी के हो तुम आज आ वही हमें सरकार बना आना चाहिए जब इसमें rebuilt को क्जिए हो और साच्र वी होना चाहिए तो इस देश का कानून का निर्माता बनने के लिए आप को क्रिमनल्स क्यों होना चाहिए आपके 42 परसेंट लोगों के जो है ना एजपर दे और ओन एडमीशन दे आर हविंग किरिनल रिकॉर्ड और 29 परसेंट के ख्लाब तो बहुत ही जगन अपराद हैं किरिमनल मर्डर्स किन्नैपिंग रेप यह जो रेपिस्ट हैं यह मर्डरर हैं यह हमारे कानून के निर्माता क्यों बनना चाहिए तो एदी माननी मोधी जी ने कानून नहीं बनाया जो वो बनाने वाले नहीं हैं तो 2024 के पार्लियमेंट में आपके 50% से ज़्यादा लोग क्रिमनल रिकॉर्ड के होंगे तो क्रिमनल रिकॉर्ड के भी हैं और मौटी खाल के भी हैं और उन्हें आपके बेल्मेंट से कोई लेना देना नहीं उन्हें अपनी सरकार बनाना है तो ऐसी सरकारें कितनी खतरनाक होंगी इसको हम डेमोक्रसी नहीं कहेंगे इसको क्रिमनल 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 क्रिम कुछ मिला या नहीं मिला नहीं जवाम मिल गया है अच्छा जवाम मिल गया है फश्वाब इसको ऑन पेपर उतारने की ज़रूत है देखे ऑन पेपर जो है बेसिकली बाइ एक्षन उतारा जाए है राइट नमबर वन नमबर तू जो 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 इसके लिए जो से अजुन करिए कि जॉइंट वेंचर है तो जॉइंट वेंचर पेपर है ना उसके लिए लॉइर्स की टीम बनी हुई है और इट विल भी वो टीम हर उसको नहीं मनाएगी एक बेस डॉकुमेंट तो सेम रहना है तो उसमें सिर्फ नाम और पते लिखना है कुछ लिखना है तो उसके लिए एक मैक्रो रहेगा उसके आंगे पर उसके आपने उसरे उतनी जानकारी दीजिए और बटन दवाईए आपका ज्वाइंट वेंचर डॉकुमेंट इस यह मैं यह कह रहा हूं आपकी समझ के साब से वो डॉकुमेंट तयार करने की जुम्यवारी में आपको देता हूं फिर आप उस पर प्रेजेंटेशन करेंगे और फिर हम उससे यह कहेंगे कि साब इसको कि हर चीज मेरे दिमाग में है तो मुझे बचाना पड़ेगा कि आप आपको यह रियलाइन्मेंज में है देट मेन जो है ना कुछ काम करता नहीं हुँ हर काम बाटता देरा हां हूँ हमारी टीम जो है जो है रांड अ क्ला काम कर रहे हैं इस फ्लोस SMITH पहा इस को यह कोई एजूके इसलिए हम कह रहे हैं प्हरत की सोच है कि हम ग्यानन नहीं माट तो वो काम नहीं करना है हमारा सोचना है कि हम नॉलेज और अवेरनेस नहीं बाटेंगे हम पात्र लोगों की जिनका यूज करने वाले हैं उनका इसकिल डवलब्मेंट करेंगे और उनका इसकिल डवलब्मेंट भी फोकस्ट इसकिल डवलब्मेंट होगा वो इसकिल डवलब्मेंट तीन दिन में पात दिन में साथ दिन में विसम परस्तियों में पंदा दिन से ज़्यादा बढ़ा नहीं होगा क्योंकि ना तो हम आपको इ तो आप नेगेटिव हो ही नहीं सकते हैं क्योंकि देट विल बी फिंचिंग यू इमेरियटली आप नेगेटिव काम किया जैट विल बी रिफलेक्टेड इन रेमेनियु श्ट्रीम कि आपको हजार रुपए मिलना चाहिए और आपको साथ सो रुपए मिले आपको उसी समय मालूं पड़ जाएगा क्या आप हाथ में आग लेते हो क्या क्यों नहीं लेते हो क्योंकि वह आपको ततकाल जला देगी तो आप गलत बेहेवियर और नेगेटिव थॉट इसलिए नह नेक्स्ट मुवमेंट जी यदि आप बहुत डेयर डेवल होंगे तो कितनी बार हाथ जवज़ती डालेंगे आप नहीं वह संभावी नहीं है कि आप यह बात मानने के लिए तयार है कि जो मॉडल हम कह रहे हैं उससे नेगिटिविटी बुलुक्त हो जाएगी नहीं वह तो मैं आपका आचरन संस्कृत हो जाएगा और दुर्स जो बासर देखे और जो एना सेमिनार देखे और बड़े-बड़े एंज्यो चला रहे हैं उनके धंदे बंद हो जाएंगे या तो वह सीअबबी के पार्टनर बनें मेकिंग टेकिंग ट्रांस्वर्मिंग इस में तो मेरे विचार आप से पूरी तरह से मिलते हैं कि रास्ता अगर मैंने जितना दिया है आदमी उसी पर चलेगा दिख रहा है नहीं नीचे गिरेगा तो आज की बातचीत जो इस फर्स सेशन की है यदि आपके पास इस बिसे पर लेके और कोई कुस्चन नहीं है तो तो मैं चाहूंगा कि इस बाता लेप को यहां पर ही अपन जो एना खतम करते हैं और फिर बाता को अपन कंटीनी रखेंगे तो आपको आपको आपकी पूरा सिस्टमेटिक जवाब मिल गया है या आपको इसा कुछ नहीं है कुछ होगा मैं उसको ओन पेपर रखोंगा और कि तरि आप से शेर करो हैं स्रीडियो साथ के में और टीदेर क्राटने के का वग नहीं होती है और मैं एक लाइट नहीं लिखता हूँ मैं उस का भूड़ का हुठ लगाता हूं और बाकि गाता हूँ वह बडियो रिकॉर्ड पे कहता हूँ और वो हमारे वीडियो रिकॉर्डिंग के हसाफ से उस कागज को मौडिफाइब करने की जिम्मेवारी उसकी है जिसने प्रिडूस किया है तो मैं पैनले के आपके डोकुमेंट को जो है न एडिट नी करूंगा हम आपके डोकुमेंट के ऊपर एक सेसन करूंगा और उस मुझ चलाने का काम करेंगे बागी काब बागी लोग करेंगे ठीक है आप सहमध है इस वास से आज का सेशन जो है इसको हम यहाँ पर समाप्त करते हैं आओ हम सब मिलके अपने देश को ससक्त भारत का निर्माल करें एक ऐसे एको सिस्टम को क्रिएट करें जिससे की हमारा द negativity से चाहे वो इलाज की हो चाहे वो केमिकल्स की हो चाहे वो हार्मॉन्स की हो उन सब को जो है दूर करके हम जो है ऐसी बिवस्ता इस्ताफित करेंगे वो भी आने वाले दो साल के अंदर कि कैंसर और अर्टोनॉमस डिसीजिज बिलूप्त हो जाएंगी अपने आप उसके लिए हमें कोई प्रयास नहीं करना होगा इस कमिट्मेंट के साथ मैं आप सभी का आवहान करता हूं कि आप जिस सेत्र में भी हैं अपनी भूम का तलास हैं हमको जो आना बात करें हम आपको जो आपको बताया कि अपरिफिंग गोज वेल तो अंतीस तारी को अपना पॉर्टल लाउंच कर रहें हैं तो विए विल टॉक इंद टाइम लाइन फॉर में और सबसे बड़ी बात है कि जो जिस सरूप में है उसी सरीप में वो जॉँट वेंचर का जना इस्सेदार बन जाए हाला कि हम इसको आइडियल पर लेते हुए हमको भी छह महीने एक साल लग जाएंगे और जहां पर हमें अच्छा रिसोर्स मिल जाएगा वहां हम जल्दी कर लेंगे हो सकता है कुछ जो उतने पॉजिटिव सेंटर नहीं होंगे वहां पर उसको सेप लेते लेते दो साल भी लग जाएंगे लेकिन यदि एत्रा चालू कर दी है तो हम उसकी मंजल पर भी पहुंचेंगे इसी भावना के साथ मैं आप सभी का आवाहन कता हूं कि आए जुड़िये हम सब में हम सब बिलकर अपने देश को जो है हेल्दी पैल्दी और समर्थ बनाएं लेट इट वी दा biggest creativity hub of the world हमारे पास brain है हमारे पास ग्यान है और वो ग्यान हम केबल जो है आज जो कितामों में समीटा गया वो अकिला गया नहीं होगा जहां कहीं भी संभा होगा हम अपने पुराने बैदिक ग्यान को जरूर जो ना सामने लेके आएंगे क्योंकि वहां तो खजाना छिपा ह हुआ है जी भावना के साथ जो है आएए CFB से जुडिये CFB is now a full ecosystem it is not only crime prevention crime detection and justice system but it is it will be encompassing all aspects of your life जैंड जै भारत बंदे मात्रम झाल झाल